नमस्कार और स्वागत है आप सभी लोग का हमारी स्ट्यूप चैनल में जिसका नाम है कम्प्यूटर जी ये हमारा हिंदी कृतिदयो टाइपिंग का डे एट है और आज की इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं देखे अभी तक हमने होम रो अपर रो और लो और रो सब की ब होने वाला है सिफ्टिंग का ध्यान दीजिएगा पिछरे लिक्षर में बताया है सब में कि स्टिंग क्या होती हैं फिंगर आपकी होम रो पे वापस आनी चाहिए हर बटन दबाने के बाद देखिए एक कुछ सब्द है जो तीनो लाइन से बने हुई है आपके स्क्रीन पे दिख रहे होगे स्क्रीन सॉट लेने के लिए परिसान मत हुई है हम आपको PDF डिस्क्रिप्सन में देंगे हमाई बात सुनने का यहाँ पर ध्यान दीजे जो हम समझा रहे हैं उसको समझने के कोसिस करिए देखिए कहना किस तरीके से है ध्यान दीजेगा आपको गद वेद हर सब्द को लेना है और चाल लाइन टाइप करना है font size इतना रखना है कि आप आसानी से text को देख पाएं बहुत बड़ा अमत रखिएगा कि चाल लाइन बोला है तो दो ही सब्द लिखे चाल लाइन पूरा हो गया ऐसा font न रखिएगा बार बार समझाता हूँ font size इतनी रखिए कि आपको आसानी से दिख जाए चाल लाइन हर सब्द को type करिए एक बार चाल लाइन में आप type कर लेंगे तो आपको एक बार गद से सुरू करना है और बनारस तक लेके जाना है मतलब इस पूरी चीज को एक paragraph के तौर पे लेना है और पूरा सुरू से आखरी तक type करना है ऐसा आपको 15 बार करना है और कोसिस करनी है कि गलती ना हो और हो भी रही है तो ना के बराबर गलती हो जितनी कम गलती उतने अच्छे आप typing करना सीख रहे हैं इमानदारी से practice करिए हम आपके साथ हैं तीन औरो खतम हो चुकी है अब shift के साथ हम practice करना धीरे धीरे सुरू करेंगे और आपकी typing को और भी enhance करेंगे हमाई चीजे पसंद आती हो हमाई चैनल पसंद आता हो जो कि हम free education computer का पूरा provide कर रहे हैं आप और भी lecture हमारे देख सकते हैं English typing के series भी description में मिल जाएगी देख सकते हैं अगर ये सारी चीजें आपको पसंद आती हूँ तो वीडियो को like, channel को subscribe कर दीजेगा ताकि आगी भी हम आपके लिए ऐसी videos लाते हैं channel boost होता रहेगा हमें motivation मिलता रहेगा निलते हैं अगले lecture में तब तक के लिए नमस्कार, जैहिंद, keep practicing